congress नेता Rahul Gandhi Rajasthan के अनूपगढ़ में एक चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। उसी दौरान उन्होंने गरीबी दूर करने का दावा किया। Rahul Gandhi ने कहा कि अगर कांग्रेस पार्टी की सरकार सत्ता में आई तो वो देश से गरीबी हटा देंगे, वो भी एक ही झटके में। उन्होंने कहा कि congress सरकार गरीबी रेखा से नीचे हर परिवार की एक महिला को सालाना एक लाख रुपए देगी और तब तक देती रहेगी जब तक परिवार गरीबी रेखा से बाहर नहीं निकल जाता। इसी के साथ उन्होंने ट्वीट किया है कि जनता को बड़ी महंगी पड़ी Modi सरकार। इस कमरतोड़ महंगाई में रिकॉर्ड तोड़ बेरोजगारी आम जनता पर दोहरी मार है और यही आज देश के लिए सबसे बड़े दो मुद्दे हैं। मीडिया Modi की बात दिखाकर मुद्दे की बात छिपाने की कोशिश करता है ताकि भाजपा सरकार का सच जनता के सामने ना आ पाए। Narendra Modi देश से अपना रिपोर्ट कार्ड छिपा रहे हैं जिसमें वे हर सब्जेक्ट में फेल है और जनता अब उनकी क्लास लगाने की तैयारी में बैठी है। वहीं हम गरीब परिवार की महिलाओं को सालाना एक लाख रुपए यानी आठ हजार पाँच सौ रुपए प्रति महीना देंगे ताकि गरीबी के दलदल से बाहर निकला जा सके। यह congress की गारंटी है। इसी तरह की राजनीतिक खबरों की जानकारी के लिए जुड़े रहें jugaadinnews के साथ।